अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप लोग? सैटरडे है, सुबह सुबह मैं चाय स्ट्रॉ से पी रहा हूँ और उसकी एक वजह है कि मैं अब डायरेक्ट चाय नहीं पी सकता, क्योंकि जैसे ही मैं घूंट भरता हूँ डायरेक्ट तो वो इधर भरा जाता है घूंट, लेकिन वो मेरे दिमाग तक पहुँच रहा है, क्योंकि जो मेरे दांत की कैविटी है, upper second last right molar tooth, उसमें जो कैविटी है वो इतनी बड़ी हो गई है कि नर्व एक्सपोज हो गई है। और एक्सपोज नर्व के साथ भी मैंने कितने महीने गुजार दिए, लेकिन अब वो वक्त आ गया है कि मैं एक कतरा भी पी रहा हूँ और वहाँ पर लग रहा है तो वो सीधा मेरे कान में, मेरी आंख में, मेरे दिमाग में जा रहा है। अब I have reached a point of no more wait और कॉम्प्रोमाइज़ एट ऑल। इसलिए फ़िलहाल तो मैं चाय स्ट्रॉ से पी रहा हूँ। मैं आपको थोड़ा सोया सोया इसलिए लग रहा हूँ कि मैं सोकर ही उठा हूँ। This is a real video, ठीक है। अब दो ऑप्शंस हैं, Canada में मैं हूँ और या तो मैं यहाँ से root canal करवाऊँ जिसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट जो प्री डिटर्मिनेशन डेंटिस्ट ने दी है। ये सारी बात आपको मैं इसलिए बता रहा हूँ कि मुझे आपका मशवरा चाहिए। नीचे कमेंट में एक एक बंदा जो ये वीडियो देखे मुझे नीचे कमेंट करके बताए कि मैंने क्या करना है अब, ठीक है। तो उसने जो प्री डिटर्मिनेशन दिया है या एस्टिमेटेड कॉस्ट बताई है, that is three thousand two hundred Canadian dollars for the root canal और फिलिंग, और उसके ऊपर क्राउन लगेगा ट्वेल्व हंड्रेड डॉलर्स का। मतलब टोटल ये बनता है thirty four hundred Canadian dollars, sorry not thirty four hundred, forty four hundred Canadian dollars की एक दांत की root canal होगी विद कैप। और ये अब वेट करने वाला मामला नहीं है, मैंने वेट किया है कितने महीने, अब कोई मज़ीद गुंजाइश नहीं रही, पता चल गया मुझे। अब ये आज या कल वाली बात है। और अगर मैं Pakistan जाकर करवाता हूँ तो उसका रिटर्न टिकट है ट्वेंटी टू हंड्रेड डॉलर्स का, प्लस जो Pakistan में इस चीज़ का एक्सपेंस आएगा मुझे नहीं पता कितना आएगा। It can be anywhere from ten thousand to fifty thousand rupees शायद, ठीक है। लेकिन हम डॉलर्स में बात कर रहे हैं तो सारे को डॉलर में ही रखते हैं। तो ये होगा टेन थाउजेंड इज कितने डॉलर्स, ट्वेंटी थाउजेंड होता है one hundred, so fifty dollars, so fifty to two fifty dollars, three hundred dollars लगा लें। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड डॉलर्स ये हो गया, जिसमें सिर्फ रिटर्न टिकट है और जो दांत की फिलिंग का खर्चा है वो, प्लस Pakistan जाने की जो एक मिसलेनियस एक्सपेंसेस की कॉस्ट है वो आप लगा लें up to six hundred dollars. So make it eight fifty, no make it nine hundred, या nine hundred plus twenty two hundred, so it is, मेरे मैथ को क्या हो गया है, thirty one hundred dollars. Thirty one hundred dollars cost है अगर मैं Pakistan जाकर ये चीज़ करवा कर आता हूँ, और फोर्टी फोर हंड्रेड डॉलर्स कॉस्ट है अगर मैं Canada में करवाता हूँ। अब इस फोर्टी फोर हंड्रेड में से याद रखें कि वन थाउजेंड डॉलर्स कवर्ड है मेरे वर्क प्लेस बेनिफिट्स की तरफ से, कि dental procedures up to one thousand dollars are covered. तो आप वन थाउजेंड को फोर्टी फोर हंड्रेड में से माइनस <laughs> करते हैं तो ये थर्टी फोर हंड्रेड बनता है। तो ये तो दोनों बात सेम हो गई। एक तरफ थर्टी वन हंड्रेड डॉलर्स खर्चा है और एक तरफ थर्टी फोर हंड्रेड डॉलर्स खर्चा है। और जो थर्टी फोर हंड्रेड डॉलर्स खर्चा है इसमें भी हो सकता है थोड़ी कमी हो जाए, क्योंकि मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगा डिस्काउंट करने की, which they might और माइट नॉट अप्रूव। लेकिन ले देकर जो डिफरेंस बन रहा है बमुश्किल तीन सौ डॉलर्स का ही बन रहा है। अब वो तीन सौ डॉलर्स के लिए अगर मैं Pakistan जाकर ये चीज़ करवा कर आता हूँ तो उसमें मुझे कम से कम दो हफ्ते की लीव लेनी पड़ेगी, which I am anyways entitled to, because um, एक साल में दो हफ्ते की पेड लीव होती है, उसमें से मैंने सिर्फ एक दिन छुट्टी की है अभी जो ईद गुजरी थी उसकी। सो आई हैव दैट, और मैं उनको बोलूँगा तो मुझे फोर्टीन डेज़ की ही दे देंगे। सो, वो तो अरेंज किया जा सकता है, लेकिन एक चीज़ ये है कि जिस पेस के साथ काम चल रहा है अभी, और मैं मतलब डेली जाता हूँ और मैं कामों को देखता हूँ, इतने सारे प्रोजेक्ट्स को देखता हूँ, मुझे पता है कौन सा प्रोजेक्ट किस स्टेज पर है, um, किसकी बिडिंग हो रही है, किसकी क्लोजिंग हो रही है, um, किस पर um, अभी काम फुल स्विंग में है, किसके साथ क्या कॉरेस्पॉन्डेंस है, कौन क्लाइंट है, कौन कंसल्टेंट है, कौन कॉन्ट्रैक्टर है, कौन सब कॉन्ट्रैक्टर है, किस प्रोजेक्ट पर। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मैं देख रहा हूँ एक वक्त में एज अ प्रोजेक्ट मैनेजर। <clears throat> तो वो ऐसा काम है कि एक एक दिन मैं जब जाता हूँ तो उसका जो मैं काम करता हूँ दैट वर्क काउंट्स, बिकॉज अगर वो मैं ना करूँ तो नेक्स्ट डे वो काम ना होने की वजह से हर्ज होता है, ना सिर्फ हमारे एंड पे बल्कि और बहुत सी कंपनीज जो एसोसिएटेड होती हैं उनके साथ, जिनकी पेमेंट्स रिलीज़ होती है होनी होती है, जिनके चेंज ऑर्डर्स अप्रूव करने होते हैं, जिनकी बिड्स सबमिट करनी होती है, सारी चीज़ें। ऐसे में ऑल ऑफ अ सडन दो हफ्ते का, because this thing can not wait now, मैं चाय भी नहीं पी पा रहा, मैं स्ट्रॉ रखा हुआ है, तो मेरी क्वालिटी ऑफ लाइफ क्या, it has reached its rock bottom level with respect to eating and drinking, and this is very important for me.
तो अब वेट करने का नहीं है। एक तो ये कि अगर मैंने पहले से ये चीज़ अप्रूव करवाई होती, कम से कम दो हफ्ते, दो महीने पहले से या एक महीना पहले से बताया होता, तो चले उस हिसाब से उन्होंने कुछ अरेंजमेंट्स की होती कि बहुत से प्रोजेक्ट्स दूसरे लोगों को दिए होते। लेकिन अब मैं एक काम को देख रहा हूँ और ऐसे में सडनली मैं दो हफ्ते के लिए गायब हो जाऊँ तो ये एक आ, एक मुश्किल में डालने वाली चीज़ है मेरी कंपनी को। मैं कर सकता हूँ किसी हद तक कॉरेस्पॉन्डेंस ऑन ईमेल या मुझसे पूछ सकते हैं कौन सी चीज़ कहाँ रखी है या कौन सा बंदा है कांटेक्ट करने के लिए, किसी हद तक चीज़ें चलाई जा सकती हैं अगर उतनी ज़्यादा अर्जेंसी। आखिर कोई इंसान इंसान है, उसके साथ किसी भी नौइयत की अर्जेंसी कभी भी हो सकती है। It's not just about root canal और डेंटल प्रोसीजर्स। लेकिन आ, मुश्किल है काम के लिहाज से, मैं आपको ये बता रहा हूँ। एंड सेकेंडली, जब मैं दो हफ्ते के बाद आऊँगा वापस, उस वक्त जितना वो भंडार एक पहाड़ की तरह से मुझे भी वो समेटना होगा, बिकॉज वैसे मैं डे टू डे जाकर उन चीज़ों को मैनेज करता हूँ तो वर्कलोड मैनेज हो जाता है, डिस्पर्स हो जाता है डे टू डे। जब मैं दो हफ्ते के बाद आकर इकट्ठे वो लूँगा और उसके बाद फिर आ, मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी इतना ज़्यादा मोमेंटम लेना एक दफ़ा, एक, एक इतना ज़्यादा वर्क प्रेशर लेना इकट्ठे एक दफ़ा में। So that is a no no there. दूसरी तरफ ये है कि अगर मैं Pakistan जाकर करवाता हूँ तो it's not going to be just about this tooth. मैं बाकी भी सारे अच्छे से चेक, अच्छे से ही चेक है। यहाँ पर तो मैंने अभी क्लीनिंग करवाई थी दिसंबर में पूरे दांतों की, और उन्होंने अच्छे से इंस्पेक्ट किया था और उन्होंने कहा था कहीं कहीं पर फिलिंग्स रिक्वायर्ड हैं छोटी छोटी, मतलब दो दांतों के बीच का जो फिशर्स होते हैं उसमें। लेकिन एक ही मेन है मेरा कि root canal होने वाली है, उसके अलावा बाकी थिंग्स कैन वेट। अगर मैं अपनी डेंटल हाइजीन अच्छी रखता हूँ और मैं माउथ वॉश वगैरह यूज़ करता हूँ, that I am very particular about, मैं अपना मुंह बहुत साफ़ रखता हूँ, तो things can wait until next year. जब मेरे वर्क बेनिफिट्स रिवाइज होंगे, वन थाउजेंड की लिमिट अगेन आएगी, तो मैं सारी अपनी कैविटीज़ फिल अप करवा सकता हूँ। अभी हिना ने करवाई है अपनी अपने बेनिफिट्स में से, बिकॉज हम चारों का अलग अलग वन वन थाउजेंड है जो बेनिफिट्स की तरफ से कवर्ड है, मतलब अप टू वन थाउजेंड कवर्ड है, उसके बाद से कुछ होगा वो पल्ले से देना पड़ेगा। तो अगर Pakistan जाता हूँ खैर तो मैं बाकी भी अच्छे से दिखा सकता हूँ कि अगर कुछ और भी करवाने की ज़रूरत है। लेकिन एक और चीज़ है कि ज़ाहिर है मैं अपने माँ बाप बहन भाइयों से मिल लूँगा, सास ससुर से मिल लूँगा, सब लोगों से, वो एक बहुत बड़ा एडिड एडवांटेज है। Pakistan जाकर थोड़ी ब्रेक, लेकिन ब्रेक भी बंदा तब सही से इंजॉय कर सकता है, पूरी फैमिली जाए।
अगर मैं सिर्फ अकेले जाता हूँ और बिकॉज uh, uh, जो सच में होम सिक है वो असल में हिना है और बच्चियों को भी बहुत मज़ा आएगा अगर वो जाएंगी। लेकिन अगर हम सब जाते हैं Pakistan, सो एक बंदे का जो है वो twenty two hundred dollars return ticket है, add to it Hina forty four hundred हो गया, ऐड टू इट जोहा, जोहा का भी फुल टिकट चार्ज होता है because she is over five years now. जब हम फर्स्ट टाइम आए थे जीनिया का ट्वेंटी फाइव परसेंट था, जोहा का शायद फिफ्टी परसेंट था, हम बहुत सस्ते में आ गए थे। और वन वे टिकट से तो हमारे टिकट्स आए थे Pakistan से Canada में तकरीबन छः लाख रुपए के उस वक्त इन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। अब अगर हम जाते हैं और वापस आते हैं तो क्योंकि हमने खाली जाने का नहीं पे करना, वापस आने का भी पे करना है, तो दोनों चीज़ें मिलाकर it's going to be forty four hundred, sixty six hundred, close to seventy five hundred dollars in just the tickets, just tickets. So और अगर अकेला मैं जाता हूँ और uh, ये काम करवा के आता हूँ तो दोनों ऑप्शंस में जो डिफरेंस है it's hardly three hundred dollars. एक चीज़ मुझे पता है, मुझे नहीं पता Pakistan Pakistan में भी बहुत काबिल डेंटिस्ट्स होते हैं, ऑब्वियसली यहाँ पर बहुत वेल इक्विप्ड हैं, latest state of the art equipment है डेंटिस्ट के पास। अभी हिना का हुआ है तो उन्होंने कॉम्पोजिट रेजिन फिलिंग की है यहाँ पर और बहुत अच्छे से की, हालांकि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी थी। यहाँ आने से पहले Canada हिना ने पिम्स से अपना विजडम टूथ निकलवाया था बिकॉज वो एंगुलर निकल रहा था तो वो बहुत दर्द कर रहा था, हड्डी के अंदर घुस रहा था वो, उसको निकलवाया तो उसके साथ वाले दांत में इन्फेक्शन थी that developed into a cavity. बाहर से देखने से बिल्कुल ठीक था, लेकिन अभी जब दिसंबर में हमने एक्सरेज करवाए थे उसमें पता चला था कि अंदर कैविटी है and that needs to be addressed, otherwise that will develop into a root canal case. इस वजह से वो कैविटी हमने फिल करवाई। अभी बहुत अच्छे से वो उसका ट्रीटमेंट हुआ है, तकरीबन डेढ़ घंटा लगा डेंटिस्ट को, और बहुत अच्छे से उन्होंने लेयर बाय लेयर उसकी फिलिंग की, कॉम्पोजिट फिलिंग, और बहुत अच्छे से क्लीनिंग की। सेटिस्फैक्ट्री उनका रिजल्ट था। माशाल्लाह she is healed to about eighty percent, अभी तक दर्द ख़त्म हो चुका है। लेकिन अब मेरा ये है कि um, मुझे भी लगता है कि यहाँ से करवाऊँगा तो वो बहुत प्रोफेशनली करेंगे। एंड um, पैसा इंसान किस लिए कमाता है? पैसा इंसान अपनी कंफर्ट के लिए कमाता है। पैसा आनी जानी चीज़ है, इतना ज़्यादा पैसा आपको बचाने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन जब आपकी अपनी जान के ऊपर बने, आपके अपने जहनी और सुकून के ऊपर बन जाए, then it's not worth it कि आप पैसा रख के बैठे रहे। माशाल्लाह पैसा है भी, ऐसा नहीं कि पैसा नहीं है कि मैं कहूँ कि यार ये चीज़ कैसे होगी, वो चीज़ नहीं, मैं आपको आपको सिर्फ दोनों ऑप्शंस का कंपैरिजन बता रहा हूँ। तो ऐसे में ले दे के मुझे लगता है difference is just going to be three hundred dollars, which, और अगर वो थ्री हंड्रेड डॉलर्स के साथ मेरे ऑफिस का काम अफेक्ट नहीं होता और मैं आई आई कीप मतलब मुझे हार्डली दो से तीन दिन छुट्टी करने की ज़रूरत है, वो भी मैं मैनेज कर सकता हूँ, तो मुझे लगता है कि वो अच्छी चीज़ है। और आ, लेकिन हिना ये कहती हैं कि मुझे वहाँ जाकर करवाना चाहिए।
तो आ, ये आप लोगों से मुझे थोड़ा इनपुट चाहिए। मैंने सारी सिचुएशन आपके सामने रखी है कि ये सूरत हाल है। पैसे जो हैं दोनों में डिफरेंस आपको मैंने बता दिया है, और Pakistan जाकर करवाने के भी हैं माशाल्लाह, पैसे इधर से करवाने के भी हैं। अब आप मुझे बताएं कि मुझे क्या करना चाहिए। फ़ैसला आप पर छोड़ता हूँ। मुझे हर बंदे का कमेंट चाहिए। आप लोगों के कमेंट्स को मैं बहुत सीरियस लेता हूँ और बहुत लोगों के कमेंट्स को मैं इम्प्लीमेंट करता हूँ और उनका मैं बड़ा शुक्रगुजार होता हूँ जो मुझे जेन्युइन कमेंट्स देते हैं, और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ उन, उनकी आसानियों के लिए, बिकॉज उन्होंने मेरी आसानी सोची। अब मैं उठूँगा, चाय ख़त्म करूँगा, मुँह हाथ धोऊँगा और आपके कमेंट्स का इंतज़ार करूँगा, फिर डिसाइड करूँगा। ठीक है, see you in the next video, और uh, आपके कमेंट्स पर ही बेस होगी वो। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।